ब्रह्म गुणातीत निराकार निश्चित हैं लेकिन जिससे ब्रह्म की बात की जा रही है वो तो गुणों का ही सौदागर है वो तो रूप और रंग और आकार के अतरिक्त किसी को जानता नहीं बात ब्रह्म की की जा रही है लेकिन आप से की जा रही है बात निराकार की की जा रही है लेकिन साकार से की जा रही है तो साकार को निराकार तक जाने का रास्ता भी बताना पड़ेगा नहीं तो बड़ी विचितर दुविधा है जो साकार ही है और जिसकी पूरी दुनिया ही साकार है उसको तुम बार-बार बोल रहे हो निराकार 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 तुम क्या हो, साकार, अब साकार से मैं बार-बार बोलूं कि वो उपर प्रमात्मा निराकार है, तो सर्क हो जाएगा और परिशान हो जाएगा, कहेगा भाई जी, जितनी मैंने जिन्दगी जानी है, उसमें तुम मैंने जो जाना सबकुछ साकार ही है, यह आप किसकी बात कर रहे हो जो निराकार है मैं उस तक कैसे पहुचूँ कैसे उससे रिष्टा बनाऊ कैसे उसे पाऊँ पूजा भी कैसे करूँ उसकी अगर उनिराकार है तो साकार को बड़ी मुश्किल हो जाती है उस मुश्किल के समाधान के लिए बड़ी सुन्दर युक्ति निकाली गई है शिव विष्णु वो खास मूर्तिया है विधिया है तरकीब है, पुल है, सीड़ी है बड़ी नायाब सीड़ी है ऐसी सीड़ी जो साकार से शुरू होती है और उसका दूसरा सिरा बिलकुल आकाश में है जमीन को आसमान से मिलाने वाली सीड़ी है वो उनकी अभिकल्पना, उनकी रचना बड़े बोध से, बड़े ध्यान से हुई है कि साकार व्यक्ति, साकार मन जब इन साकार मूर्तियों पर ध्यान करेगा तो वो साकार का उलंगन करके साकार को पार करके निराकार में प्रवेश कर जाएगा जैसे कि कोई पुल को पार करके दूसरे तट पर पहुँच जाता है तो मूर्ति इसलिए है ताकि तुम अमूर्त तक पहुँच सको मूर्ति मूर्त के लिए है तुम्हारे लिए ज़रूरी है क्योगि तुम्हें तुम्हें to मूर्ति ही चाहिए मूर्ति पर ध्यान करते हो, आगे निकल जाते हो लेकिन फिर उस ध्यान की एक शर्त है मूर्ति पर अटक मत जाना पत्थर का नाम शिव नहीं है लोग मूर्तियों पर खूब अटकते थे इसलिए कबीर सहाब आदिसंतों को मूर्ति पूजा का कितना विरोध करना पड़ा क्योंकि लोग मूर्ति पर अटक के रह जाते थे कितनी मूरक दुनिया है जो मूरत पूजन जाए कबीर सहाब की वाणी है कि कितनी मूरख दुनिया है जो मूरत पूजन जाए तासे तो चक्की भली जाका पीसा खाए ये जो मूर्ती का पत्थर है उससे भला पत्थर तो तुम्हारी चक्की का है कम सकाम उससे कोई वेवारिक लाब तो होता है ये मूर्ति के पत्थर से तुम्हें क्या लाब होता है मूर्ति के पत्थर से इसलिए नहीं लाब होता क्योंकि हमने मूर्ति का दुरुपयोग किया है मूर्ति थी ही इसलिए कि उसका प्रयोग तुम निराकार में प्रवेश के लिए करो लेकिन हम मूर्ति से ही चिपक कर रहे गए तब संतों को हमें याद दिलाना पड़ा कि मूर्ति पुल है और पुल पर घर नहीं बनाते पुल को पार करते है